हेलो दोस्तों, गर्मियों में अगर आपका रोटी सब्ज़ी खाने का मन ना करे तो ये वाली रेसिपी बना लीजिएगा। protein से भरपूर, बहुत ही हेल्दी, बनाना भी आसान, ना तो आपको आटा गूंदना है इसके लिए और बहुत ही कम तेल में ये बन के तैयार हो जाएगा और इतना मज़ेदार कि आप पेट भरकर इसको खाएँगे भी और बार-बार मांगेंगे भी। तो बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। इस रेसिपी के लिए मैंने स्प्राउट्स बनाए हैं मूंग दाल के। आप कोई भी दाल के स्प्राउट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। चने को भी मैंने अच्छे से धो के भिगो लिया था। एक कटोरी मूंग दाल ली है और एक कटोरी ही मैंने यहाँ पे चने और राजमा मिक्स करके लिए हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने एक मिक्सर जार में इसमें मैं सबसे पहले यहाँ पे मूंग दाल को ऐड कर रही हूँ और साथ ही में मैं इसमें चना और राजमा को भी ऐड कर दूँगी और इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड हमें इसको दरदरा ही करना है, ज़्यादा आपको ग्राइंड नहीं करना है। तो अब हम इसको डालेंगे एक मिक्सिंग बाउल के अंदर। तो इसमें आपको कोई भी पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। फिर इसमें आप ऐड कर दें दो से तीन टेबलस्पून बेसन, साथ ही में नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, गरम मसाला, हल्दी, अजवाइन ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसमें कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं, पानी का बिल्कुल यूज़ ना करें।
फिर इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ प्याज। फिर इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
फिर इसके बाद हाथ में हम ऑयल लगा लेंगे और इसका हम बॉल बना लेंगे। और फिर एक तवा लेंगे, तवे पे घी लगा के आप इस बॉल को तवे पे रख दीजिए और हाथ हाथों से ही इसको हल्के हाथों से फैला दीजिए कुछ इस तरह से। अब इसको ढक्कन से ढक देंगे और इसको पकने में एक से दो मिनट लगेंगे। तो इसको ढक के पकाना ज़रूरी है ताकि ये अंदर तक पक जाए। तो इसको दोनों तरफ से अच्छे से पका लें। देखिए कितने अच्छे से ये पक चुका है। ऐसे ही सारे नाश्तों को हम यहाँ पे पका लेंगे। तो ये high protein breakfast रेडी है। इसे आप किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।